Welcome to mcq classes. मैं अनिल कुंडलवाल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल mcq classes में। चलिए दोस्तों, आज स्टार्ट कर रहे हैं अपन स्टैटिक जीके का डोज नंबर छः, जो आपके लिए लगभग सभी एग्जाम्स में बहुत ही फायदेमंद रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, होम रूल लीग की स्थापना कब, कहां व किसने की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा होम रूल लीग की स्थापना की थी एनी बेसेंट ने। कब की थी? ये की थी अप्रैल 1916 में। और कहां पर की थी? तो ये की थी बेलगाम में। नेक्स्ट है, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? तो ये पारित किया गया था सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को किस क्षेत्र में योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इनको प्रदान किया गया था कल्याण अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, यानी इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रीय प्रेस का संस्थापक किसे माना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजा राम मोहन राय को, यानी भारत में राष्ट्रीय प्रेस का संस्थापक राजा राम मोहन राय को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका उद्देश्य था पृथक निर्वाचन प्रणाली। अब अपने से यह भी पूछा जा सकता है कि ये सुधार कब आया था? तो यह आया था उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब व किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी दादा भाई नौरोजी ने। और कब की थी? ये की थी अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी विदेशी फुटबॉल क्लब के लिए खेलने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो ये है बाईचुंग भूटिया, जो कहाँ के रहने वाले हैं? ये है सिक्किम के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता किस योजना के तहत सौंपी गई थी? तो ये सौंपी गई थी लॉर्ड माउंटबेटन योजना के तहत। और ये कब आई थी? ये आई थी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में। अगला देखते हैं, पहली राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा कब की गई? तो ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, शुल्व सूत्र किस विषय से संबंधित है? तो ये संबंधित है ज्यामिति से। पुराने समय में जो यज्ञ की वेदियां वगैरह बनाई जाती थी तो उनकी माप नाप इनके लिए ये सूत्र काम में लिए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये वर्णित है अनुच्छेद बारह से पैंतीस में। और अपने को याद रखना है कि वर्तमान में कितने मौलिक अधिकार हैं? तो मौलिक अधिकार हैं टोटल छः।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की जुड़वा बहन किस ग्रह को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है शुक्र ग्रह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब, कहां व किसके द्वारा की गई? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी एक मई अठारह सौ सत्तानवे को कोलकाता में, और किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी स्वामी विवेकानंद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1000 ईस्वी से 1026 ईस्वी के बीच महमूद गजनवी ने भारत पर कितने बार आक्रमण किए थे? तो इन्होंने किए थे लग पूरे सत्रह बार आक्रमण किए थे, यानी 26 साल में सत्रह बार इन्होंने भारत पर आक्रमण किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान लागू होने के समय कुल कितने मौलिक अधिकार थे? तो उस समय कुल मौलिक अधिकार थे सात। अब किस अधिकार को हटा दिया गया है? तो अब संपत्ति के अधिकार को हटा के इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ओणम त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है केरल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना कब व किसने की थी? तो दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की थी मुगल सम्राट अकबर ने, और कब की थी? ये की थी पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विदेशी पूंजी संस्थानों की लूट और शोषण का जरिया है, यह किसने कहा था या ये वक्तव्य किसने जारी किया था? तो ये जारी किया था दादा भाई नेरोजी ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये जो मीनाक्षी मंदिर है वो मदुरई तमिलनाडु में स्थित है। ये बनाया कब गया था? ये बनाया गया था सत्रहवीं शताब्दी में। किसके द्वारा बनाया गया था? ये बनाया गया था पांड्या राजा द्वारा। अब ये किसको समर्पित है? ये समर्पित है सुंदरेश्वर व मीनाक्षी को। यहाँ पे सुंदरेश्वर जो है वो शिव को सम, शिव का रूप है और जो मीनाक्षी है वो पार्वती का रूप है, यानी ये शिव और पार्वती को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय आय की सर्वप्रथम गणना किसने की थी? तो भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय की गणना की थी दादा भाई नेरोजी ने। कब की थी? ये की थी अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। और किसके थ्रू की थी? इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है poverty and un British rule in India. इस बुक का नाम काफ़ी बार पूछा जाता है कि किस बुक में लिखा था ये जो राष्ट्रीय आय की गणना का फॉर्मूला, तो याद रखना है poverty and un British rule in India. और इसमें जो राष्ट्रीय आय थी वो कितनी गणित की गई थी? ये की गई थी बीस रुपये प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष। ये भी एक अच्छा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी अपने को याद रखना है। चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को शेयर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद।